बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपने आज तक बहुत तरह के kabab बनाए और खाए होंगे, लेकिन आज हम कुछ स्पेशल करने लगे। इसका टेस्ट बहुत ही डिफरेंट है। ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत जूसी तो होंगे ही, साथ ही साथ इसमें एक बहुत ही ख़ास तरह की आपको खुशबू मिलेगी जो नॉर्मली आपको कबाबों में नहीं मिलती। तो Recipe स्पेशल होने वाली है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक से डेढ़ चम्मच जस्ट हम लेंगे कुकिंग ऑयल के और इसमें एक चुटकी ऐड करेंगे हम राई दाना और ये हमारे पास ज़ीरा हाफ टी स्पून। लो से फ्लेम के ऊपर इसको हम थोड़ा सा करकराएंगे। राई दाने से जो बहुत ही ना एक करारा सा टच मिलता है। अदरक लहसुन का पेस्ट वन टीस्पून थोड़ा सा ही डालेंगे और इसको हम लो फ्लेम के ऊपर थोड़ा सा पकाएंगे। जैसे ही आपको लहसुन की खुशबू आना शुरू हो जाएगी, समझ लीजिएगा कि आपका काम बन गया, ठीक है। अब यहाँ पे एक अहम चीज़ है जिसका आपने ध्यान रखना है, जो सबसे तकरीबन अहम चीज़ है, वो है हमने यहाँ पे ऐड करना है श्रेडेड चिकन, यानी कि बॉयल किया हुआ चिकन जिसको हमने रेशा रेशा कर लिया था। ये एक कप है और इसको आपने इस लहसुन की खुशबू और ज़ीरे के तड़के में थोड़ा सा पकाना है, ठीक है। यहाँ पे नॉर्मली लोग इस तरह की रेसिपीज़ में गलती करते हैं कि श्रेडेड चिकन को वो ड्राई कर लेते हैं ओवर कुक करके। ओवर कुक आपने नहीं करना, जस्ट आपने इसको हल्का सा फ्लेवर देना है लहसुन का और उसके बाद फ़ौरन से आधी प्याली इसके अंदर हम बड़ी चॉप प्याज ऐड कर देंगे। अब ये प्याज का पानी चला जाएगा इसके अंदर, तो ये जो चिकन है ये ड्राई नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ पे बहुत ही शानदार आपको फ्लेवर मिलेगा। अब कुछ मसाले ऐड करेंगे इसके अंदर और चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे नमक जाएगा इसमें तकरीबन डेढ़ टीस्पून के करीब, क्योंकि इसमें और भी चीज़ें आगे जाके हमने ऐड करनी है, उस हिसाब से नमक है। लाल मिर्च का पाउडर वन टीस्पून है जस्ट, क्योंकि आगे हमने जो लाल दूसरी मिर्च भी ऐड करनी है, हल्दी हाफ टी स्पून इसमें ऐड कर देंगे। यह है खुश धनिया पाउडर वन टीस्पून और मोस्ट इंपॉर्टेंट काली मिर्च हाफ टी स्पून ऐड करेंगे। और कोई मसाला इसमें यहाँ पे हमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी सॉस इसके अंदर नहीं जाएगा, बिल्कुल देसी टच है, बहुत ही खुशबूदार। अब हम इसको थोड़ा सा पकाएंगे, मिक्सिंग करेंगे अच्छी तरह से और देखिएगा बहुत ही शानदार किस्म की हमारी ये जो मिक्सचर है ये तैयार हो जाएगा। ये देखिए आप, जूसी भी है, खुशबूदार भी है। अब आपने क्या करना है, खूबसूरत सी एक प्लेट लेनी है, उसमें इसको पोर करके ठंडा कर देना है। कमेंट बॉक्स में आप ये ज़रूर बताइएगा कि आप किस किस जगह से, किस किस सिटी से हमारी ये वीडियो को देख रहे हैं और अपना प्यार दिखाइएगा। इंशाअल्लाह मैं कमेंट्स को पढ़ूंगा कि हमारे व्यूअर्स जो हैं वो किस किस सिटी से हैं और किस किस कंट्री से हैं। चलें जी, इसको हमने थोड़ा सा ठंडा कर लेना है ताकि Recipe में हम इसको यूज़ कर सकें। ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमने क्या करना है, खूबसूरत सा प्यारा सा एक बॉल लेंगे और उसके अंदर इस ठंडे किए हुए चिकन को हम ऐड कर देंगे, जिसमें खुशबू बहुत ही शानदार आ रही है लहसुन की, ठीक है। प्यालियों को, प्लेटों को अच्छे से साफ़ किया करेंगे, छोटी सी छोटी चीज़ भी ज़ाया ना होने दिया करें, इससे रिस्क में बरकत आती है। ये है लाल मिर्च, अगर आप खुशकिस्मत हुए तो ये आपको मार्केट से ज़रूर मिल जाएगी। लाल मिर्च मैं थोड़ी सी ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मैंने वो जो दूसरी पाउडर वाली मिर्च थी वो कम यूज़ की थी। इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। ये तीन से चार थी, लंबी लंबी बड़े वाली, काफ़ी तेज़ होती हैं। हरा धनिया इसमें ऐड कर देंगे दो से तीन चम्मच के करीब और उसके बाद हरे मसाले जो हैं वो इतने काफ़ी हैं और ऐड करने की ज़रूरत नहीं। कुछ एक्स्ट्रा वेजिटेबल भी हम इसमें ऐड नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि असल फ्लेवर इसमें चिकन का है तो उसी को हम प्रोमिनेंट करेंगे। आलू हमारे पास बॉइल्ड और इसको हम इसके ऊपर इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। आपको याद होगा नमक थोड़ा सा मैंने ज़्यादा इसलिए ऐड किया था क्योंकि इसमें आलू जाएंगे बहुत सारे। अब बारी आ जाती है इसकी बाइंडिंग की। उसके लिए हमने एक अंडा ऐड करना है। देखिए हम इसको ऐसे ही मिक्स करके अंडे में डिप करके ब्रेड क्रम्स भी लगा सकते थे, लेकिन उससे क्या होना था, उससे ये होना था कि इसकी जितनी खूबसूरती है वो अंदर छुप जानी थी, ऊपर हमें सिर्फ ब्रेड क्रम्स ही नज़र आने थे जो कि हमें नहीं चाहिए। हम इसकी अच्छे से करेंगे मिक्सिंग और यहाँ पे खूबसूरती जो आपको नज़र आ रही है इसको हमने मिस नहीं करना। अब इसकी हम बना लेंगे kabab टिक्कियाँ किसी भी शेप में। इन केस ये आपसे पतला हो जाए आप बेसन भून के ऐड कर सकते हैं, ब्रेड क्रम्स इसके अंदर ऐड कर सकते हैं इसको गाढ़ा करने के लिए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये काफ़ी थिक है, इसके जो हम kabab हैं वो ईजिली बना सकेंगे, ठीक है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे इसके अंदर कच्चा अंडा है, ठीक है, तो आपने ध्यान से देखना है इसको पकाना कैसे है, फ्राई कैसे करना है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुकिंग ऑयल लेंगे और इसको हम शैलो फ्राई करेंगे। अच्छा, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से नाम होता है, और जो पहले से कर चुके हैं उनके उनका thank you so much. चलें जी, अब इसको लो से फ्लेम के ऊपर हम डीपली कुक करेंगे, मतलब कि अंदर तक, जिससे अंडा जो है पक जाएगा और अंडे का बहुत ही आला किस्म का आपको फ्लेवर मिलेगा। इस टिक्की की, इस kabab की खास बात यह कि ये ऊपर से आपको क्रिस्पी मिलेगा, लेकिन अंदर से ये बहुत ही जूसी, बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही खूबसूरत होगा। मैं आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ, आपने मिस नहीं करनी, ठीक है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बढ़ते दूसरे हमारा मकान तो शानदार पोटैटो chicken potato cutlets तैयार हैं, एक chicken kabab तैयार है, पोटैटो kabab तैयार है, पोटैटो स्नैक्स तैयार हैं। इसी तरह यमी टेस्टी Recipes के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखिए, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।